Good afternoon students.
Good afternoon sir.
आज हम लोग पढ़ेंगे plant cell के स्ट्रक्चर के बारे में और पढ़ेंगे साथ साथ कैसे कैसे इनकी अंदर इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं उसके डिटेल्स के बारे में, ठीक है।
तो चलिए शुरू करते हैं।
टिपिकल plant cell है। कैसे कह दिया मैंने plant cell, यह बताने के लिए कि भाई plant cell और एनिमल सेल में क्या अंतर होगा जानना है। plant cell अगर है तो उसमें सेल वॉल पाई जाएगी और एनिमल सेल है तो क्या उसमें सेल वॉल पाई जाएगी? नहीं पाई जाएगी। ये क्या है? येलो कलर की पेन से स्केच से बना हुआ है ये। ये है Cell Membrane या प्लाज्मा मेम्ब्रेन। माइटोकॉन्ड्रिया, क्या काम है माइटोकॉन्ड्रिया का? Production of ATP, power house of the cell. Okay, vacuole, chloroplast, nucleus. तो अब मैं इसे लिखूंगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्योंकि मुझे इसके अंदर बात करनी है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर होगा एक सेंट्रियोल, ये जिग जैग संरचना, ये होगी न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस के अंदर ही है, इसे कहेंगे न्यूक्लियोप्रोटीन्स या फिर डीएनए आरएनए जेनेटिक मटेरियल। इसको जेनेटिक मटेरियल कह दिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। गोल्जी बॉडी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से अटैच होता है endoplasmic reticulum, ER, endoplasmic reticulum K R Porter ने इसे खोजा था। ईआर दो प्रकार के होंगे, जिस पे डॉट्स लगे हुए हैं उसे कहेंगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जिन पे नहीं लगे रहेंगे उसे कहेंगे smooth endoplasmic reticulum. Granular structure जिसके अंतर्गत ये सारे पार्ट्स ऑर्गेनेल्स भरे रहते हैं, इसे कहेंगे साइटोप्लाज्म। कहीं कहीं छोटे छोटे ऑर्गेनेल्स और मिलेंगे आपको, बोलेंगे राइबोसोम। तो ये रहा टिपिकल plant cell. अब हम एक एक पोर्शन को उठाएंगे और इसके बारे में चर्चा करेंगे। अभी हम बाहर से शुरू करते हैं, सेल वॉल Cell Membrane से शुरू करते हैं ताकि कोऑर्डिनेशन बना रहे, ठीक है। आइए Cell Membrane. जब सेल की खोज हुई, जब मेम्ब्रेन पर रिसर्च चल रही थी, तो सबसे पहले ओवरटन ने यह बताया, ओवरटन एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने यह बताया कि cell is made up of lipid only, ठीक है। लिखिए, cell is made up of lipid only, Overton, Overton इन्होंने बताया कि cell is made up of lipid only, केवल लिपिड का बना होता है, केवल लिपिड का बना होता है। किसने बताया? ओवरटन ने बताया था बच्चों। फिर दूसरे साइंटिस्ट आए ग्रोटर एंड ग्रेंडल, इन्होंने बताया कि the cell membrane is made up with two lipid bilayers. किसने बताया था? ग्रोटर एंड ग्रेंडल ने।
ओवरटन ने बताया cell is made up of lipid only. Groter and Grendel ने बताया कि लिपिड की बाई लेयर का बना होता है। कैसे कैसे स्ट्रक्चर आगे बढ़ा है मैं आपको बताते चल रहा हूं। देखिए, अगर लिपिड लेयर का बना होगा सिर्फ, सबसे पहले लिपिड मॉलिक्यूल को देखिए। लिपिड मॉलिक्यूल में दो हिस्से पाए जाएंगे, एक होगा पोलार हेड, पोलार हेड और दूसरा होगा non polar tail, non polar tail. बच्चों जो नॉन पोलार टेल है उसके दो हिस्से होंगे, एक नॉर्मल स्ट्रक्चर चेन होगी, दूसरी एक चेन होगी, चेन विथ किंक। ये जो तिरछा स्ट्रक्चर है इसे बोलते हैं kink, K I N K, kink, chain with kink. तो एक लिपिड मॉलिक्यूल जो है पोलार हेड और नॉन पोलार टेल से मिलकर बना होता है। नॉन पोलार टेल के दो हिस्से, एक नॉर्मल चेन, दूसरी टेल चेन विथ किंक, इसे कहेंगे नॉन पोलार टेल। इन दोनों हिस्सों को जब बहुत सारी लिपिड लेयर या लिपिड मॉलिक्यूल आपस में चिपक जाएं कुछ इस तरह से, ठीक, यहां दिखाई दे रहा है बच्चों, पोलार हेड और नॉन पोलार टेल, इस तरह की संरचना को कहेंगे लिपिड मोनोलेयर, जिसे ओवर, ओवरटन ने बताया था, मोनोलेयर, मोनोलेयर किसने बताया था? ओवरटन ने बताया था इसके बारे में। अच्छा, ये आपस में चिपके कैसे? किसी न किसी फोर्स से चिपके होंगे, कोई बल लगा होगा इनको चिपकाने के लिए। बिल्कुल लगा है बच्चों, हाँ, वंडरवॉल बल्स, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इन दोनों को चिपकाने के लिए, चाची नमस्ते, इन दोनों को चिपकाने के लिए जो बल लगा है आपस में, एक लिपिड मॉलिक्यूल को दूसरे लिपिड मॉलिक्यूल को चिपकाने में जो बल लगा है उसे कहेंगे वॉन्डरवॉल फोर्स। अब यह फोर्स कब लगेगा बच्चों? जब लिपिड मॉलिक्यूल, जब कोई लिपिड मॉलिक्यूल 0.3 नैनोमीटर से 0.4 नैनो के करीब आ जाए, इतना करीब आ जाए पॉइंट की उनके बीच की दूरी 0.3 से 0.4 नैनोमीटर हो जाए, तो वो दो मॉलिक्यूल आपस में चिपक जाते हैं और उस तरह के बल को कहते हैं वॉन्डरवॉल फोर्स। ठीक है, दूसरा था ग्रोटल एंड ग्रेंडल ने बताया कि cell membrane has lipid bilayer, एक लेयर ऊपर है दूसरी नीचे बन जाए, दिखा दें, ऊपर की एक लेयर नीचे की एक लेयर बन जाए तो इसे कहेंगे लिपिड बाई लेयर। मोनोलेयर, दो मोनोलेयर आपस में मिल गई, क्या बन गया? Lipid bilayer. अब लिपिड बाई लेयर के बीच भाई एक लिपिड लेयर दूसरे लिपिड लेयर को आपस में जोड़े रखने के लिए भी कोई बल चाहिए, कौन सा बल लगेगा? Hydrophobic, hydrophobic force, hydrophobic फोर्स। इन दोनों मोनोलेयर्स को आपस में चिपका के बाई लेयर बनाने के लिए जो बल लगेगा उसे कहेंगे हाइड्रोफोबिक फोर्स। हाइड्रोफोबिक फोर्स कब लगता है? जब दो लेयर, दो मोनोलेयर आपस में 3.3 से 4.3 के आसपास, 4.3 नैनोमीटर के आसपास आ जाती हैं तो उनके बीच में हाइड्रोफोबिक बल लगता है। ठीक, और एक चीज,
रुको जरा, सबर करो।
इन दोनों के बीच में ये जो गैप क्रिएट हो रहा है बच्चों, जिसमें हाइड्रोफोबिक लिखा हुआ है, इसमें वाटर प्रवेश नहीं कर पाता है। Entry of water is restricted in this. ठीक है, यह बात समझ में आ गई। ग्रोटन एंड ग्रेंडल द्वारा बताया गया मोनोलेयर, बाई लेयर। मोनोलेयर किसने बताया था? हाइड ओवरटन ने। फिर जैसे जैसे प्रोग्रेस हुई साइंस की, डोबसन एंड डोनेली नामक साइंटिस्ट है, उन्होंने बताया कि सिर्फ लिपिड बाई लेयर की नहीं बनी होती है, उनके ऊपर प्रोटीन की कवरिंग भी पाई जाती है। देखते हैं अगला साइंटिस्ट के जो पेयर हैं वो हैं डोबसन एंड डोनेलाई। इन्होंने कहा कि cell membrane is made up with lipid and protein layers. Lipid and protein layer से मिलकर के बना होता है। दो lipid layer, Dobson and Donnelly ने कहा कि उसके ऊपर एक लिपिड की लेयर भी पाई जाएगी, यहां पर एक यहां पर। ये प्रोटीन की लेयर है बच्चों। किसने कहा था? डोबसन एंड डोनेली। हो गया, आगे लिखिए। अब हम उनके बारे में पढ़ना चाह रहे हैं जो आज तक चलते आ रहा है, जो मेम्ब्रेन की जो कॉन्सेप्ट है वह आज तक जो फॉलो किया जा रहा है, सिंगर एंड निकोलसन के द्वारा दिया गया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। ठीक है, चौथा है सिंगर एंड निकोलसन, इन्होंने फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, उन्होंने यह कहा कि नहीं, डोबसन एंड डोनेलाई ने कहा था कि पहले प्रोटीन की लेयर, फिर लिपिड की लेयर, फिर लिपिड की लेयर, फिर प्रोटीन की लेयर आपस में चिपकी रहती हैं, जिसमें लिपिड लेयर सैंडविच हो रही है। नहीं, उन्होंने कहा ऐसा नहीं है, लिपिड की बाई लेयर के बीच बीच में प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल तैरते रहते हैं, प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल तैरते रहते हैं। अगर एक उदाहरण से समझाया जाए तो आप लोगों को कभी घी गर्म किया है? घी गर्म किया है? जब आप लोग ज़्यादा मात्रा में घी गर्म करेंगे तो पहले कुछ हिस्सा घी का पिघल जाएगा और बीच में छोट कुछ हिस्सा घी का ठोस तैरता रहेगा। तो जो पिघला हुआ हिस्सा है आप उसे लिपिड मानिए, जो अभी ठोस है उसे क्या मानेंगे? प्रोटीन मॉलिक्यूल मानेंगे। एक दूसरा उदाहरण बताएं, जब आप ग्लेशियर की फोटो देखेंगे तो बाकी कुछ हिस्सा उसका पिघला हुआ दिखाई देगा और उसमें बर्फ के टुकड़े तैर रहे होंगे। तो जो बर्फ के टुकड़े हैं उसे आप लोग प्रोटीन मानिए, जो पानी है उसे आप लोग क्या मानेंगे? लिपिड मानेंगे। तो उन्होंने यह कहा कि लिपिड बाईलेयर की तो बनी होती है, लेकिन the protein is not found in the membrane form, it is found in the patches. Okay, this is known as fluid mosaic virus model, sorry fluid कौन है? लिपिड है। मोज़ेक क्या है? प्रोटीन है। समझ में आई बात? ये समझ गए आप लोग? अच्छा ठीक। अब कंपटीशन में पूछा जाएगा कुछ चीजें, उनके बारे में बता दूं। अगर लिपिड का स्ट्रक्चर याद रखिएगा, पोलार हेड और नॉन पोलार टेल पाई जाएगी। अगर लिपिड की मोनोलेयर आपस में मिल करके एक सर्कुलर संरचना बना दे, कुछ इस तरह से स्टूडेंट्स, ये एक सर्कुलर संरचना बन गई, ध्यान दिया जाए तो जो छूटे हुए गैप्स हैं उन्हें भी फील कर दिया जाए। जब इस तरह की संरचना बनेगी और बीच में गैप क्रिएट हो जाएगा यहां पर, इस तरह की स्ट्रक्चर को बोलते हैं माइसिली। क्या बोलते हैं? माइसिली। देन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाएगा micelle is the spherical, spherical structure form by, option में दिया रहेगा lipid monolayer, lipid bilayer, tri, tetra, fluid mosaic, सब कुछ दिया रहेगा। किसको करेंगे? This is known as micelle, made up of, made up, made by lipid monolayer. तो आप लोग इस तरह की हेडिंग लिख करके माइसिली हेडिंग लिखिए, इसमें लिखिए made by lipid monolayer in the circular structure. क्या काम आएगा बच्चों माइसिली का, क्या उपयोग है? एक और स्ट्रक्चर बताता हूं, फिर बताता हूं कि माइसिली और जो दूसरा स्ट्रक्चर बता रहा हूं उनका उपयोग कहां हम लोग करेंगे। चलिए माइसिली लिख लिया आपने, फिर एक दूसरा हेडिंग लिखिएगा liposome. It is just like micelle but there is a big difference. What is the difference? It is not, it is the circular structure but not made up, made up by lipid monolayer, it is made up with lipid bilayer. Okay, आइए देखते हैं कैसे। ठीक है, दिखाई दे रहा है ये स्ट्रक्चर बच्चों, ये लिपिड बाईलेयर ऐसे, और यहाँ एक्वस सोल्यूशन, एक्वस रीजन या ये खाली जगह एक्वस।
क्योंकि लिपिड बाई लेयर के अंदर वाटर प्रवेश नहीं कर सकता है, तो यहां तो नहीं आ सकता लेकिन यहां आ सकता है। माइसिली में देखिए मोनोलेयर है, यहां जगह खाली हुई है, दिखाई दे रहा है। यहां लिख लीजिए लिपोसोम के बारे में, made up by lipid bilayer in the in the circular organisation. Liposome और माइसिली का उपयोग करते हैं दवाओं की डिलीवरी के लिए। मतलब क्या हुआ भाई? मतलब यह हुआ बच्चों, जब हम कोई दवा खाते हैं तो उसको लिपिड में कोट करके और हमारे शरीर में भेज दिया जाता है, ताकि जब डाइजेस्ट हो करके वह पहुंचे तो लिपिड के अंदर बचा रहेगा, उसके अंदर एंजाइम्स नहीं क्रिएट करेंगे, डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट करेंगे। तो यह डिजायर्ड ट्रैक तक जहां उसे भेजना है ड्रग डिलीवरी सिस्टम के द्वारा बॉडी के, वहां तक भेजा जा सकता है लिपोसोम और माइसिली के द्वारा। ठीक है, यह बात समझ में आ गई।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
Cell theory is given by Schleiden and Schwann. किसने दिया था Cell theory को? स्लाइडेन एंड स्वान ने दिया था। अब हम लोगों ने बात कर लिया है Cell Membrane की। अब धीरे धीरे सारे सेल ऑर्गेनेल्स के बारे में बात करेंगे। फिर जब न्यूक्लियस में पहुंचेंगे तो हम लोग बात करेंगे कैसे प्रोटीन सिंथेसिस होगा, कैसे डीएनए और आरएनए बनता है। ये सारी चीज़ें पढ़ते हुए, ट्रांसलेशन ट्रांसक्रिप्शन पढ़ते हुए हम लोग समाप्त कर देंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें, इसका स्ट्रक्चर आप लोग याद रखिएगा, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। तो आज हम लोग मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ चुके हैं, Cell theory पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं, आगे चलते हैं। इस बीच में इसके साथ साथ हम लोग वह भी पढ़ेंगे जो कंपटीशन में पूछा जाता है क्वेश्चंस। तो आपने पूछा लिपोसोम किसे कहेंगे और माइसिली किसे कहेंगे, यह कंपटीशन में पूछा जा चुका है C S I R NET में, तो आप लोगों के लिए इसेंशियल था, मैंने आप लोगों को बता दिया। Cell theory गिवन बाय,
इतना सन्नाटा क्यों है भाई?
बताइए भाई,
Schleiden and Schwann.
Schleiden and Schwann,
Thirty nine.
1839, ठीक है, 1839। ओके, स्लाइडेन एंड स्वान ने दिया। क्या कहा भाई? पहला क्या है भाई?
All living organisms are made up of.
Are made up with cells. दूसरा, cells are the unit of life. तीसरा, new cells form by pre existing cells. इसको कंपटीशन में किस नाम से पूछता है? ओमनी सेलुला सेलुली किसने दिया था? विरको नामक साइंटिस्ट ने दिया था बच्चों। चौथा होगा Cells, all the cells are similar in their chemical composition. All the cells are similar in their chemical composition. अच्छा, इसमें एक और चीज आ जाएगी बच्चों, पांचवा number, all the cell must have a genetic material. All the cell must have a genetic material. Bracket में लिखिएगा डीएनए एंड आरएनए। तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है, जरा कौन बताएगा?